नमस्कार, मैं आलोक सिंह आज आप लोगों के साथ pharmacology का एक चैप्टर general anesthesia के बारे में कुछ समझने, कुछ समझाने की कोशिश करूंगा। General anesthesia के अंदर या इस चैप्टर के अंदर बहुत सारे टॉपिक्स हमें स्टडी करनी है। आज हम लोग एक topic stages of general anesthesia उसके बारे में कुछ जानने की कोशिश करेंगे। लेकिन इस टॉपिक को शुरू करने से पहले थोड़ा सा हम लोग ये जान लेते हैं कि जनरल एनेस्थेटिक्स को डिफाइन करना हो तो हम इसे कैसे डिफाइन करेंगे। जनरल एनेस्थेटिक्स एक ऐसा ड्रग है जो ड्रग हमारे सीएनएस को मैनेज करती हैं, जिससे हमारे बॉडी के अंदर कोई पेन या कोई दर्द हो, हम उस दर्द को महसूस नहीं करेंगे। हम सभी को मालूम है कि जब भी हम वर्ड anesthesia यूज कर रहे हैं, इसका मतलब है कि यह एक ऐसी दवा है, एक ऐसी मेडिसिन है जिसे हम यूज करते हैं किसी भी पर्सन को बेहोश करने के लिए, means to produce loss of consciousness. और यहाँ पे हम बेहोश कर रहे हैं या लॉस ऑफ कॉन्शियसनेस को प्रोड्यूस कर रहे हैं, उसका मेन पर्पस है कि हमारे बॉडी में हमें दर्द महसूस ना हो, पेन महसूस ना हो ड्यूरिंग surgery और ड्यूरिंग ऑपरेशन। मीन्स क्या हुआ कि जनरल एनेस्थेटिक हमारे सीएनएस को मैनेज करता है और उससे हमें दर्द या पेन महसूस नहीं होती। अब यहाँ पर कुछ कंफ्यूजन है, कुछ और भी मेडिकल टर्म्स हैं जिनका यूज हम करते हैं टू रिड्यूस पेन या टू किल पेन, या कुछ ऐसे ड्रग्स हैं जिनका यूज हम करते हैं to manage CNS, to manage central nervous system. अब ये ड्रग हैं एनाल्जेसिक्स। एनाल्जेसिक और दूसरा ड्रग है सीडेटिव या हिप्नोटिक्स।
एनाल्जेसिक भी एक ऐसा ड्रग है जो हमारे बॉडी के अंदर पेन को रिड्यूस करता है या पेन किलर की तरह काम करता है। और दूसरी तरफ हम जनरल anesthesia के बारे में भी यही कह रहे हैं कि हमारे बॉडी के अंदर पेन को कम करता है, दर्द को कम करेगा या पेन को किल करेगा। अब प्रश्न है तो हम किस ड्रग को कहेंगे कि ये ड्रग एनाल्जेसिक है और किस ड्रग को कहेंगे कि ये ड्रग जनरल एनेस्थेटिक है। ठीक उसी तरह एक और वर्ड है सीडेटिव या हिप्नोटिक। ये ड्रग्स भी हमारे सीएनएस को अफेक्ट करते हैं और ये ड्रग्स भी हमारे कॉन्शियसनेस को अफेक्ट करते हैं। दूसरी तरफ जो जनरल एनेस्थेटिक्स हैं वो भी हमारे सीएनएस को मैनेज कर देंगे ताकि हमें लॉस ऑफ सेंसेशन हो या लॉस ऑफ कॉन्शियसनेस हो। तो अब हम लोग कैसे डिफाइन करेंगे कि जनरल एनेस्थेटिक किसे कहेंगे या सीडेटिव किसे कहेंगे। तो आइए हम लोग जानते हैं कि किसे हम लोग जनरल एनेस्थेटिक कहेंगे, किसे हम लोग एनाल्जेसिक कहेंगे और किसे हम लोग सीडेटिव या हिप्नोटिक कहेंगे। चलिए अपनी क्लास को शुरू करते हैं। सबसे पहले ये जानने की कोशिश करेंगे कि एनाल्जेसिक किसे कहेंगे। अब हम लोगों को मालूम है कि एनाल्जेसिक का मतलब होता है वैसा ड्रग जो ड्रग हमारे पेन को रिड्यूस कर रहा है, पेन को किल कर रहा है। मीन्स कि हमारे बॉडी के अंदर ऐसी कैपेबिलिटी प्रोड्यूस कर रहा है या एक इनेबिलिटी प्रोड्यूस कर रहा है कि हम पेन को सेंस नहीं कर पा रहे हैं, पेन को महसूस नहीं कर पा रहे हैं, but without loss of consciousness. Means analgesics are drug that reduce pain और kill pain without loss of consciousness. जबकि हम लोगों ने जनरल एनेस्थेटिक्स में ये पढ़ा कि इट प्रोड्यूस या इट किल पेन और इट रिड्यूस पेन और it reduce sensation towards pain by producing loss of consciousness.
दोनों में फर्क मा-, मालूम हो गया कि general anaesthetic loss of consciousness produce करेगा, लेकिन जो एनाल्जेसिक ड्रग है वो लॉस ऑफ कॉन्शियसनेस प्रोड्यूस नहीं करती। और दोनों ड्रग हमारे जो पेन होंगी, पेन के जो सेंसेशन है उस सेंसेशन को रिड्यूस करेंगे या किल करेंगे। अब ये जो एनाल्जेसिक्स हैं उनको दो ग्रुप में डिवाइड किया जाता है। एक को हम लोग कहते हैं ओपॉइड्स और दूसरे को कहते हैं NSAIDs, non steroidal anti inflammatory drugs. इनके बारे में हम लोग यहाँ पे नहीं पढ़ेंगे, नहीं जानने की कोशिश करेंगे। जब हम लोग एनाल्जेसिक चैप्टर स्टडी करेंगे वहाँ पर हम समझेंगे कि ओपॉइड्स क्या होता है या NSAIDs means non steroidal anti inflammatory drugs क्या होती हैं। दूसरा वर्ड है सिडेशन। सिडेशन या हिप्नोटिक, ये ऐसा वर्ड है या ऐसा ड्रग है जो drug loss of sensation produce करती हैं, लॉस ऑफ अवेयरनेस प्रोड्यूस करती हैं, reduction in responsiveness of external stimuli produce करती हैं, but without loss of consciousness. Means कि पेन का जो सेंसेशन है वो सेंसेशन हमें महसूस नहीं होगी। हमारे सराउंडिंग्स में क्या हो रहा है उसके बारे में हमें पता नहीं चलेगा। हम किसी भी एक्सटर्नल स्टिमुली से, मीन्स यदि हमें कोई पिंच कर रहा है, कोई हमारे बॉडी पे कट लगा रहा है, तो उससे जो रिफ्लेक्स एक्शन होती है या हमारी बॉडी जो रिस्पॉन्स प्रोड्यूस करती है उसको ये ड्रग रिड्यूस करेंगी, but without loss of consciousness. General anaesthetics ये सारे काम करेंगे कि लॉस ऑफ सेंसेशन, हमें दर्द महसूस न हो, loss of awareness regarding surroundings, reduction in responsiveness to external stimuli but with loss of consciousness. तो हम लोगों ने ये जाना कि एनाल्जेसिक किसे कहेंगे, सीडेटिव किसे कहेंगे और जनरल एनेस्थेटिक किसे कहेंगे। एक बार मैं रिपीट कर दे रहा हूं। एनाल्जेसिक का मतलब हुआ कि वैसा ड्रग जो drug loss of consciousness produce किए बिना पेन को रिड्यूस कर रहा है, दर्द को कम कर रहा है। सीडेशन है ये loss of sensation, loss of pain, reduction in pain produce कर रहा है। उसके साथ साथ ये ये भी प्रोड्यूस कर रहा है regarding loss of awareness towards the surrounding और reduction in response towards external stimuli but without loss of sensation. अब हम लोगों ने जान लिया कि एनाल्जेसिक किसे कहेंगे और सीडेटिव्स किसे कहेंगे। अब हम लोग अपने इस डेफिनेशन पे आते हैं कि जनरल एनेस्थेटिक यदि हमें डिफाइन करना हो तो हम जनरल एनेस्थेटिक को कैसे डिफाइन करेंगे। अब जनरल एनेस्थेटिक की जो डेफिनेशन होगी वो डेफिनेशन बहुत सिंपल हो गई, हम लोगों को पता चल गया कि जनरल एनेस्थेटिक क्या है। तो जनरल एनेस्थेटिक एक ऐसा ड्रग है जो ड्रग सीएनएस को मॉडिफाई कर रहा है और ये मॉडिफिकेशन इस तरह से हो रही है कि it produces reversible loss of consciousness, reversible loss of sensation, reversible loss of relaxation and amnesia. Amnesia का मतलब है कि लॉस ऑफ मेमोरी, मीन्स कि ड्यूरिंग एनेस्थेटिक कंडीशन हमारे बॉडी के साथ क्या हुआ ये हमें पता नहीं चलेगा, तो उस वर्ड को हम लोग कहेंगे इट इज एमनेशिया। तो हम लोगों ने आज जाना कि जनरल एनेस्थेटिक को डिफाइन करना हो तो हम कैसे डिफाइन करेंगे। एक बार मैं रिपीट कर दे रहा हूं कि जनरल एनेस्थेटिक को यदि डिफाइन करना है, very simple, general anaesthetic manage central nervous system to produce reversible loss of consciousness, reversible loss of sensation, reversible loss of skeletal muscle relaxation and at last reversible amnesia, that is the loss of memory. तो इस तरह से हम लोगों ने ये जाना कि एना सॉरी जनरल एनेस्थेटिक्स क्या होता है। अब हम लोग अपने टॉपिक पे आते हैं कि Stages of anesthesia क्या है, कि हम जो anesthesia है, जब बॉडी एनेस्थेटिक कंडीशंस के इन, या anesthesia के इन्फ्लुएंस में है, उस समय हमारे बॉडी में क्या-क्या चेंजेस आती हैं या जो पेशेंट है पेशेंट के बॉडी में क्या-क्या चेंजेस आती हैं।
जब कोई भी पेशेंट को हम एनेस्थेटाइज्ड करते हैं, जब कोई भी पेशेंट anesthesia के इन्फ्लुएंस में आएगा, उसके बॉडी के अंदर डिफरेंट चेंजेस होंगी और इन चेंजेस को हम लोग फोर stage में डिवाइड करते हैं। That is called stage one, stage two, stage three and stage four. इनमें से जो stage थ्री है उनको फर्दर हम लोग फोर प्लेन्स में डिवाइड करते हैं और वो प्लेन्स हैं plane one, plane two, plane three and plane four. तो आइए अब हम लोग अपना ये टॉपिक जो जनरल एनेस्थेटिक का पहला टॉपिक है, that is the stages of anesthesia, इसके बारे में कुछ जानने कुछ समझने की कोशिश करते हैं। जो सबसे पहला stage है उसको ये कहा गया it is stage one, और इस stage का हम लोग एक और नाम देते हैं that is the stage of analgesia. Means पहला stage क्या हो गया हमारा, that is the stage of analgesia. दूसरा stage है that is called stage two, और इससे हम लोग कहते हैं stage ऑफ एक्साइटमेंट और stage of delirium. Means stage two का तीन नाम हो गया, stage टू और stage ऑफ एक्साइटमेंट और stage ऑफ डेलीरियम। जो stage थ्री है उसको हम लोग कहते हैं stage of surgical anesthesia, और लास्ट stage है that is the stage four, और इसी का दूसरा नाम है stage ऑफ मेडुलरी पैरालिसिस। इन चार stage में जो stage टू है और stage फोर है, इन दोनों stage को बहुत ज़्यादा डेंजरस stage माना गया है। Stage फोर को यदि हमने प्रॉपर तरीके से मैनेज नहीं किया तो पेशेंट का डेथ हो सकता है। और जो stage टू है, stage टू के अंदर पेशेंट में वायलेंट बिहेवियर डेवलप होती हैं, उनके अंदर एक्साइटमेंट डेवलप होती हैं। तो जब भी हम किसी भी पेशेंट को जनरल एनेस्थेटिक एडमिनिस्टर कर रहे होते हैं, उस समय इस बात का ध्यान रखना होता है कि जो stage टू का ड्यूरेशन है वो stage टू का ड्यूरेशन बहुत कम हो या कम से कम हो। मीन्स अच्छा जनरल एनेस्थेटिक्स हम उस ड्रग को समझेंगे जिस ड्रग का अंदर stage 2 की जो प्रोडक्ट्स प्रोड्यूस होंगी इफेक्ट, वो ड्यूरेशन सबसे कम हो। आगे हम लोग जानेंगे कि stage 2 के ड्यूरेशन को हम कैसे कम कर सकते हैं। यहाँ सिर्फ यही जानेंगे कि जो stages of anesthesia हैं उनको हम लोगों ने 4 stage में डिवाइड किया। Stage 1 that is the stage of analgesia, stage 2 stage of excitement और stage of delirium, stage 3 stage of surgical anesthesia, stage 4 stage of medullary paralysis. अब हम लोग इन सभी stage को एक एक करके डिस्कस करेंगे कि बॉडी के अंदर क्या सिम्टम्स या क्या कैरेक्टरिस्टिक्स या क्या चेंजेस डेवलप होंगे ड्यूरिंग these stage. तो जो सबसे पहला stage है that is the stage 1 और stage of analgesia. हम लोगों ने जब डेफिनेशन स्टडी किया था तो हम लोगों ने जो पहला ड्रग स्टडी किया that is the analgesic. दूसरा ड्रग था जिसका इफेक्ट एनाल्जेसिक, एनाल्जेसिक से ज़्यादा होंगी, उसे हम लोगों ने नाम दिया सिडेटिव्स या हिप्नोटिक्स। और तीसरा ड्रग है जिसका इफेक्ट सिडेटिव और हिप्नोटिक्स से भी ज़्यादा होंगी और उसे हम लोग कहेंगे it is the general anaesthetics. Means कि जो stage of analgesia है ये stage स्टार्ट होता है from the administration of anesthesia, कि पेशेंट को हम anesthesia एडमिनिस्टर करेंगे, एडमिनिस्टर करते ही जो stage डेवलप होंगी उस stage को हम लोग कहेंगे it is the stage 1। और ये stage तब तक कंटिन्यू रहेगा जब तक कि पेशेंट बेहोश न हो जाए या पेशेंट के अंदर लॉस ऑफ कॉन्शियसनेस प्रोड्यूस न हो जाए। Means characteristics of human body और symptoms of human body develop in between from administration of general anesthetics to start of loss of consciousness is called stage 1 or stage of analgesia.
इस stage में पर्सन कॉन्शियस होता है, मीन्स पर्सन के अंदर कॉन्शियसनेस रहेंगी, पर्सन कॉन्शियस रहेगा, लेकिन वो ड्राउजी फील करेगा। उससे ये मालूम होगा कि उसके सराउंडिंग्स में क्या हो रहा है। हर एक ऑब्जेक्ट को वो आसानी से रिकॉग्नाइज कर लेगा। आपस में जो भी साउंड्स वेव होंगी उन साउंड वेव्स को वो रिकॉग्नाइज करेगा और बॉडी में जो भी सेंसेशन या जो भी सेंसेशंस हो रही हैं उन सेंसेशंस को वो महसूस करेगा। Means person under stage 1 can hear, can see and can feel. जब इससे थोड़ा सा हम और ऊपर जाएंगे, अब क्या होगा कि उनका जो सेंसेशन है, there will be progressive loss of sensation. और जब progressive loss of sensation develop होगा, मीन्स ये जनरल एनेस्थेटिक अब हमारे बॉडी में एनाल्जेसिक इफेक्ट प्रोड्यूस करना शुरू कर दिया, बट विदाउट एमनेशिया, मीन्स उसका लॉस ऑफ मेमोरी नहीं है, उसे पता है कि उसके सराउंडिंग्स में क्या-क्या एक्टिविटीज हो रही हैं। और जब ये stage और ज़्यादा बढ़ेंगी तब stage आएगा that is the amnesia, means कि अब उसे महसूस नहीं होगा, अब उसे पता नहीं चलेगा कि उसके सराउंडिंग्स में क्या-क्या हो रहा है, लेकिन उसका जो रिफ्लेक्स एक्शन है वो रिफ्लेक्स एक्शन नॉर्मल रहेगा। मीन्स कि यदि किसी चीज़ से कोई हम पिंच कर रहे हैं, कोई कट लगा रहे हैं, तो बॉडी के अंदर जो रिफ्लेक्स एक्शन होंगी वो रिफ्लेक्स एक्शन अवेलेबल रहेंगे। अनडाउटली पेशेंट को दर्द महसूस नहीं होगा, पेशेंट को ये पता नहीं चलेगा कि उसके सराउंडिंग्स में क्या हो रहा है, लेकिन बॉडी में रिफ्लेक्स एक्शन रहेगा। उनका जो रेस्पिरेशन है वो रेस्पिरेशन भी नॉर्मल रहेंगे, हार्ट बीट भी उनका नॉर्मल रहेगा। और जब stage 1 खत्म होगा तो पर्सन जो होंगे वो there will be unconscious हो जाएंगे, there will be loss of consciousness.
तो हम लोगों ने stage 1 में क्या पढ़ा कि stage 1 को हम लोग stage of analgesia कहेंगे। इस stage of analgesia start होता है from the administration of the general anaesthetics and it last up to loss of consciousness. इस stage में जो सबसे पहला पॉइंट होगा कि पर्सन को अंदर ये जनरल एनेस्थेटिक एक एनाल्जेसिक इफेक्ट प्रोड्यूस करेंगी, लेकिन जब एनाल्जेसिक इफेक्ट ये प्रोड्यूस कर रही हैं, लॉस ऑफ सेंसेशन हो रहा है, लेकिन एमनेशिया प्रोड्यूस नहीं हो रहा है, means there will be no loss of memory. उसे मालूम है कि उसके बॉडी के साथ या उसके सराउंडिंग्स में क्या-क्या किया जा रहा है। जब ये इफेक्ट और ज़्यादा बढ़ेगा तो लॉस ऑफ सेंसेशन के बाद उनका हो जाएगा patient will go under amnesia, means loss of memory. और जब इफेक्ट और ज़्यादा बढ़ेगी तो पर्सन क्या हो जाएंगे, वो अनकॉन्शियस हो जाएंगे, that that is the loss of consciousness. और एमनेशिया और लॉस ऑफ कॉन्शियसनेस के बीच में उनके बॉडी के अंदर रिफ्लेक्स एक्शन रिफ्लेक्स एक्शन रहेंगे, पेशेंट का रेस्पिरेशन नॉर्मल रहेगा, पेशेंट का हार्ट बीट भी नॉर्मल रहेगा। और जैसे ही पेशेंट अनकॉन्शियस हो जाएंगे, अब जो पेशेंट होगा वो सेकेंड stage में एंटर कर जाएगा, उसे कहेंगे stage 2 या stage ऑफ एक्साइटमेंट और stage ऑफ डेलीरियम। अब यहाँ पे हमारा वर्ड आ रहा है stage ऑफ डेलीरियम, जो वो एक वर्ड है that is the delirium. कि डेलीरियम का मतलब क्या हुआ, कि हमें मालूम है एक्साइटमेंट, एक्साइटमेंट मतलब क्या हुआ कि पर्सन के अंदर वायलेंट बिहेवियर डेवलप हो जाएगा, पर्सन का बॉडी एक्साइटेड हो जाएंगे। और दूसरा वर्ड हम यूज कर रहे हैं डेलीरियम। डेलीरियम एक न्यू टर्मिनोलॉजी आ गई हमारे पास। इस डेलीरियम का मतलब हुआ कि पर्सन्स का जो मेंटल एबिलिटी है वो मेंटल एबिलिटी अब डिस्टर्ब हो जाएंगे। पर्सन्स का जो थिंकिंग है वो थिंकिंग कंफ्यूजन के में डेवलप हो जाएगा। पर्सन का जो अवेयरनेस है रिगार्डिंग सराउंडिंग्स, वो सराउंडिंग्स की अवेयरनेस उनकी खत्म हो जाएंगी। और जब ये सारी कंडीशंस डेवलप होती हैं तो उसके लिए हम एक मेडिकल वर्ड यूज करते हैं, that is the delirium. तो हम लोगों ने जाना कि stage 2 क्या है, it is the stage of excitement और stage of delirium.
अब जब stage 2 में होगा तो पेशेंट तो अनकॉन्शियस होंगे, लेकिन पेशेंट अनकॉन्शियस होने के साथ साथ पेशेंट के अंदर एक्साइटमेंट भी डेवलप होगा, मीन्स पेशेंट का बॉडी काम नहीं होगा। अब जब हम वर्ड यूज कर रहे हैं कि पेशेंट का बॉडी काम नहीं है, पेशेंट के अंदर एक्साइटमेंट डेवलप हो गई है, इसका मतलब क्या हुआ कि पेशेंट का जो रेस्पिरेटरी सिस्टम होगा वो रेस्पिरेटरी सिस्टम बहुत इंक्रीज हो जाएगा, मीन्स रेट ऑफ रेस्पिरेशन उनका बहुत ज़्यादा फास्ट हो जाएंगे। दूसरा, उनका जो हार्ट बीट है, जो हार्ट बीट होंगी वो हार्ट बीट भी बहुत ज़्यादा फास्ट हो जाएंगी। उनकी जो स्केलेटल मसल्स है उस स्केलेटल मसल्स के अंदर इनवॉलेंट्री मूवमेंट स्टार्ट हो जाएगा और पेशेंट जो होंगे वो एक्साइटेड कंडीशंस में आ जाएंगे। और ये जो stage होता है ये stage बहुत ज़्यादा डेंजरस stage मानी जाती है कि यदि कोई जनरल एनेस्थेटिक से stage 2 के ड्यूरेशन को बहुत ज़्यादा वहाँ पे हो रहा है तब हम उस जनरल एनेस्थेटिक को आइडियल जनरल एनेस्थेटिक नहीं मानते। मीन्स stage 2 जो है it is a dangerous stage, और जो anesthesia हम किसी भी पर्सन को एडमिनिस्टर करेंगे तो उस समय इस बात का ध्यान रखना होगा कि जब एनेस्थेटिक इफेक्ट बढ़ रही हैं तो जो stage 2 की जो इफेक्ट हो वो stage 2 की इफेक्ट कम से कम हो। तो अब हम लोग आइए इसी stage 2 के बारे में थोड़ा सा डिटेल जानने की कोशिश करते हैं कि stage 2 के अंदर क्या-क्या चेंजेस आती हैं। That is the stage of excitement और stage of delirium. क्या क्या हो गया कि पेशेंट के अंदर वायलेंट, पेशेंट अनकॉन्शियस हो गया, लॉस ऑफ कॉन्शियसनेस हो गई, लेकिन पेशेंट के अंदर वायलेंट बिहेवियर रहेगा। और जब ये stage खत्म होगा तो पेशेंट जो होंगे वो काम हो जाएंगे, पेशेंट का बॉडी जो होगा वो शांत हो जाएगा। अब यहाँ पे क्या-क्या सिम्टम्स होंगे तो there will be imbalance movement. Imbalance movement का मतलब क्या हो गया कि जो स्केलेटल मसल्स के अंदर एक इनवॉलेंट्री मूवमेंट स्टार्ट हो जाएंगे, जो उस वो involuntary movement will not be under control of the patient because he is unconscious. दूसरा हो गया कि उसका जो वॉइस होगा वो वॉइस अनक्लियर होगा, वॉइस स्लर्ड हो जाएगा।
हो सकता है कि पेशेंट का जो रेट ऑफ रेस्पिरेशन है वो इर्रेगुलर हो जाए और पेशेंट अपने रेस्पिरेशन को होल्ड करे, अपने ब्रीदिंग को होल्ड करने की कोशिश करे। पेशेंट के अंदर वोमिटिंग टेंडेंसी भी डेवलप हो सकती है। और लास्ट हो गया कि जो पेशेंट का जो प्यूपिल होगा वो प्यूपिल डायलेट हो जाएगा। प्यूपिल का मतलब समझ रहे होंगे कि जो आईज हैं, आईज के अंदर जो प्यूपिल है वो प्यूपिल डायलेट हो जाएंगी। और ये जो डायलेट, जब जब डायलेशन डेवलप होगा तब कहेंगे it is the end of the stage 2। मैं एक बार रिपीट कर दे रहा हूँ कि सबसे पहला पॉइंट क्या हो गया कि जो पेशेंट होगा वो पेशेंट अनकॉन्शियस हो गया, लेकिन अनकॉन्शियस होते ही बॉडी के स्केलेटल मसल्स में इनवॉलेंट्री मूवमेंट स्टार्ट हो गई, उनकी वॉइस अनक्लियर हो जाएंगी, पेशेंट का रेस्पिरेशन इरेगुलर हो जाएगा, पेशेंट अपने ब्रीदिंग को होल्ड करने की कोशिश करेगा, पेशेंट के अंदर वोमिटिंग टेंडेंसी डेवलप हो सकती है, पेशेंट का जो हार्ट बीट होंगी वो भी इरेगुलर हो जाएंगी और पेशेंट का जो लास्ट stage होगा कि पेशेंट का प्यूपिल डायलेट होगा और उसके बाद पेशेंट काम हो जाएगा। मीन्स कि loss of consciousness to violent behaviour to calm of the body, ये जो stage होंगी उस stage को हम लोग कहेंगे it is the stage 2 and it is very dangerous stage. जैसे ही बॉडी काम हो जाएंगी, बॉडी के अंदर इनवॉलेंट्री मूवमेंट बंद हो जाएंगी, बॉडी के अंदर एक्साइटमेंट कंडीशन बंद हो गई, वायलेंट बिहेवियर बंद हो गया, अब पेशेंट जो होगा वो stage 3 के अंदर एंटर कर गई और this stage 3 is most suitable for the surgical anaesthetic anesthesia और फॉर द सर्जिकल procedure. और इसलिए हम लोग stage 3 को कहते हैं it is the stage of surgical anesthesia. इस stage में जो पर्सन का एक सबसे पहला पॉइंट, उनका जो वायलेंट बिहेवियर था वो बिहेवियर बंद हो जाएगा। दूसरा पॉइंट कि उनकी जो रेस्पिरेशन होगी वो रेस्पिरेशन नॉर्मल हो जाएंगी। तीसरा पॉइंट कि उनका जो इर्रेगुलर हार्ट बीट था वो हार्ट बीट नॉर्मल हो जाएगा। पर्सन्स के अंदर जो प्यूपिल होंगे वो प्यूपिल अब धीरे धीरे डिक्रीज होना शुरू हो जाएगा और जब stage 3 खत्म होगा तो प्यूपिल के अंदर जो रिफ्लेक्स एक्शन है वो रिफ्लेक्स एक्शन भी खत्म हो जाएंगे। और इसी प्यूपिल के अब ये जो हमारी जो stage है stage 3 को फर्दर हम लोग डिफरेंट प्लेन्स में डिवाइड करते हैं, सब डिवाइड करते हैं और उससे हम लोग कहते हैं plane 1, plane 2, plane 3 and plane 4।
ये जो प्लेन है, हम लोग जो stage 3 को जो सब डिवाइड किया गया डिफरेंट प्लेन्स में, वो प्लेन्स डिसाइड होता है by the activity of the eyes और activity of the eye ball. जो प्लेन 1 होगा उस stage में जो पर्सन्स का आई बॉल है उस आई बॉल की मूवमेंट बंद हो जाएंगी। प्लेन 2 के अंदर जो कॉर्नियल रिफ्लेक्स है, कॉर्नियल रिफ्लेक्स का मतलब हुआ कि जब हम किसी भी ऑब्जेक्ट से आई को टच करेंगे तो वह आई के अंदर किसी भी तरह का कोई रिफ्लेक्स एक्शन नहीं होगा, तब उससे हम लोग कहते हैं कॉर्नियल रिफ्लेक्स। तो जो कॉर्नियल रिफ्लेक्स है वो रिफ्लेक्स बंद हो जाएंगी इन प्लेन 2। और प्लेन 3 के अंदर लाइट रिफ्लेक्स बंद हो जाएंगी। लाइट रिफ्लेक्स बंद होने का मतलब हुआ कि यदि हम टॉर्च से आईज के ऊपर लाइट को रखें तो जो आईज होंगी उस आई में किसी भी तरह का कोई रिफ्लेक्स नहीं होगा, तब कहेंगे it is the loss of light reflex. तो प्लेन 3 में किसी भी तरह का कोई लाइट रिफ्लेक्स नहीं होगा और इस stage में फिर से प्यूपिल जो होंगी वो डायलेट होना शुरू हो जाएंगी। और जब प्लेन 4 आएगा तो प्यूपिल कंप्लीटली डायलेट हो चुकी होंगी, मीन्स आई बॉल का कोई प्लेन 4 के अंदर क्या होगा कि आई बॉल के अंदर कोई मूवमेंट नहीं होंगी, आई के अंदर जो रिफ्लेक्स हैं, टच रिफ्लेक्स हैं, वो टच रिफ्लेक्स नहीं होगा, आई, आई के अंदर लाइट रिफ्लेक्स नहीं होंगी। इसके साथ साथ कि बॉडी का जो इंटरकॉस्टल मसल्स है वो इंटरकॉस्टल मसल्स रिलैक्स हो जाएगा, जो पेशेंट का डायफ्राम है वो डायफ्राम रिलैक्स हो जाएंगे। अब यहाँ पे दो वर्ड आ गए, that is the intercostal muscles and diaphragm. ये दो वर्ड आप लोगों ने फर्स्ट ईयर में या ह्यूमन एनाटॉमी में स्टडी किया होगा, फिर भी मैं थोड़ा सा उसे रिवाइज कर लेता हूं कि इंटरकॉस्टल मसल किसे कहते हैं या डायफ्राम किसे कहते हैं। सबसे पहला इंटरकॉस्टल मसल्स, कि जब हम रेस्पिरेशन कर रहे होते हैं उस समय हमारी जो थॉरेक्स होती हैं, आप महसूस करते होंगे कि ये थॉरेक्स अपवर्ड और डाउनवर्ड मूवमेंट होती है। मीन्स जब हम इनहेल कर रहे हैं तो हमारी थॉरेक्स ऊपर को जा रही हैं और जब हम एक्सहेल कर रहे हैं तो हमारी थॉरेक्स है वो नीचे को आ रही हैं। तो ये जो रिफ्ल-, अपवर्ड और डाउनवर्ड मूवमेंट हो रही है हमारे थॉरेक्स की, वो होती हैं बाय दिस इंटरकॉस्टल मसल्स। और ये इंटरकॉस्टल मसल्स हमारे रिब्स, दोनों दो रिब्स के बीच में पाई जाती हैं, जो रिस्पॉन्सिबल होते हैं to move the thorax upward and to move the thorax downward. और दूसरा वर्ड है that is the diaphragm. Diaphragm का मतलब हुआ कि वैसा पार्टीशन जो हमारे थॉरेक्स को और एब्डोमेन एरिया को एक दूसरे से सेपरेट करती हैं, तब उसे हम लोग कहते हैं डायफ्राम। यदि अब हमारी जो डेप्थ ऑफ रेस्पिरेशन है, ये डेप्थ ऑफ रेस्पिरेशन इन्हीं इंटरकॉस्टल मसल्स के द्वारा और डायफ्राम के द्वारा डिसाइड होंगी। मीन्स यदि हमारी इंटरकॉस्टल मसल्स रिलैक्स हो गई, डायफ्राम हमारी रिलैक्स हो गई, तो हमारी जो रेस्पिरेशन की डेप्थ होंगी वो डेप्थ कम हो जाएंगी। Means there will be shallowness in respiration, means हम डीप ब्रीदिंग नहीं कर पाएंगे। मीन्स जब प्लेन फोर के अंदर पेशेंट एंटर करेगा तो पेशेंट का जो प्यूपिल होंगी वो प्यूपिल डायलेट हो जाएंगी। जो पेशेंट के अंदर जो रेस्पिरेशन है वो रेस्पिरेशन डीप रेस्पिरेशन नहीं होगा। और प्लेन फोर के बाद पेशेंट एंटर करेगा इनटू द stage फोर। अब हम लोगों ने ये जान लिया कि जो stage थ्री है, this stage is the stage of surgical anesthesia और stage of the surgical operations. अब इन stage में चार प्लेन्स हम डिवाइड किया गया, plane one, plane two, plane three and plane four. इनमें से जो प्लेन वन और प्लेन टू है, these planes are most suitable for the surgical procedure और for the operations on the human body. Plane four के बाद पेशेंट जो होगा वो पेशेंट stage फोर के अंदर एंटर करेगा। और इस बात का ध्यान रखना चाहिए कि जब हम किसी भी पेशेंट को anesthesia इंट्रोड्यूस कर रहे हैं, anesthesia एडमिनिस्टर कर रहे हैं, तो anesthesia की डोज इतनी ज़्यादा ना हो कि पेशेंट stage फोर में एंटर कर जाए। यदि पेशेंट stage फोर में एंटर कर गया तो उस कंडीशन में पेशेंट का डेथ भी हो सकता है। मीन्स कि stage थ्री का प्लेन फोर एंड stage फोर, ये जो दो stages है, ये दो stages डेंजरस stage है, मोस्ट डेंजरस stage है। और पेशेंट यदि इन stage में एंटर कर गया तो पेशेंट का डेथ भी हो सकता है। और ये डेथ क्यों होगा? क्योंकि उनकी जो रेस्पिरेशन होगी वो रेस्पिरेशन चौक हो जाएंगी। जो सीएनएस होगा वो सीएनएस प्रॉपर काम करना बंद कर देगा। बॉडी के अंदर जो मसल्स होंगी वो मसल्स प्रॉपर काम करना बंद कर देंगे और लास्ट stage होगा कि पेशेंट का डेथ भी हो जानी चाहिए। इस तरह से हम लोगों ने आज ये स्टडी किया कि Stages of anesthesia क्या है। मैं उम्मीद करता हूँ कि मैं इस टॉपिक को समझाने में कामयाब रहा हूँगा। आपको ये टॉपिक समझ में आ गई होंगी कि general anesthesia में Stages of anesthesia क्या है या एनाल्जेसिक, सीडेटिव और जनरल एनेस्थेटिक्स में क्या डिफरेंस है। एक बार मैं रिपीट कर दे रहा हूं कि analgesic reduces pain without loss of consciousness, sedation reduces pain, cause loss of sensation, cause awareness, loss of awareness, but without producing loss of consciousness. और जो जनरल एनेस्थेटिक्स होंगी वो जनरल एनेस्थेटिक्स प्रोड्यूस करेंगे loss of sensation, loss of awareness with loss of memory and by the loss of consciousness. लेकिन इस बात का ध्यान रखना है कि जनरल एनेस्थेटिक जो ये सारी चीज़ें प्रोड्यूस कर रही हैं, these all are the reversible in nature. Means जब पर्सन अपने नॉर्मल कंडीशन में आएगा, जनरल एनेस्थेटिक्स का इफेक्ट खत्म हो जाएगा, तो पर्सन एक नॉर्मल पर्सन की तरह बिहेव करना शुरू कर देगा। जो इन्फ्लुएंस ऑफ जनरल एनेस्थेटिक्स हैं उन इन्फ्लुएंसेस को हम लोग फोर stages में डिवाइड किए हैं। Stage one that is called the stage of analgesia, stage two that is called the stage of excitement, that is a dangerous stage, stage three is the stage of surgical anesthesia, and stage four, stage four is the paralysis of the vasomotor system. तो मैं ये उम्मीद करता हूँ कि मैं ये टॉपिक आपको समझाने में कामयाब रहा हूँगा। यदि आपको कहीं कोई कंफ्यूजन है, कोई प्रॉब्लम है, कोई डाउट है, तो अपने डाउट कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। मैं उस डाउट्स को क्लियर करने की अपनी तरफ से पूरी कोशिश करूँगा। यदि आपको ये टॉपिक समझने में आसानी हुई हो, टॉपिक क्लियर हुई हो, तो लाइक बटन को ज़रूर प्रेस करें, अपने क्लासमेट्स को ज़रूर शेयर करें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक ये जानकारी पहुंच सके। और सबसे लास्ट में बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you very much for staying with me for such long duration. Thanks a lot.